हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel learning maths. बच्चों आज मैं आपको बताने वाला हूँ समाकलन के सभी सूत्र। ठीक है बच्चों, आइए हम स्टार्ट करते हैं समाकलन के सभी सूत्रों को समझने हैं। सबसे पहले लिखता हूँ मैं घातांकी नियम। ठीक है बच्चों, ये होता है आपका समाकलन का चिन्ह। ठीक है बच्चों, एक्स की घात एन डी एक्स। बच्चों यहाँ एक्स की घात एन का मतलब घातांकी नियम क्या होता है इसमें, तो एक्स की घात एन प्लस वन बटा एन प्लस वन। ठीक है बच्चों, और प्लस सी जरूर लिखना है। समाकलन करने के बाद क्या आएगा, एक नियतांक आता है, प्लस सी जरूर लिखते हैं समाकलन होने के बाद। अब इसमें घातांकी नियम कैसे आता है समझना ध्यान से। जैसे कि एक्स की घात दो लिखा रहा है तो इसकी ट्रिक बताता हूँ मैं आपको। एक्स की घात दो का आपको समाकलन करना है। ठीक है बच्चों, तो एक्स की घात दो का समाकलन क्या होगा, तो x n plus one, n कितना आपका दो प्लस वन, और बटे में क्या आएगा आपका दो प्लस वन, मतलब एक्स की घात कितनी हो गई तीन, और बटे में क्या आएगा आपका तीन। तो मतलब घातांकी नियम में क्या होता है आपका कि आपको एक घात बढ़ा के लिखना है और घात के जो घात है जो आई है बढ़ा के लिखने के बाद वो घात आपको बटे में भी लिखना है। ठीक है बच्चों, जैसे कि एक्स घात चार, तो एक्स घात चार का समाकलन आप क्या लिखेंगे डायरेक्ट एक्स घात पाँच, और बटे में क्या आएगा आपका पाँच आएगा। ठीक है बच्चों, अब जैसे कि आपका करनी एक्स है तो करनी एक्स का समाकलन क्या होगा आपका, तो देखो करनी एक्स है तो अपन क्या लिखेंगे इसे एक्स की घात एक बटा दो डी एक्स। अब एक्स की घात दो, एक्स की घात एक बटा दो है तो इसका समाकलन करेंगे तो एक्स की घात एन प्लस वन, एन कितना है आपका एक बटा दो, तो एक बटा दो प्लस वन, बटे में क्या आएगा आपका ये की यही संख्या एक बटा दो plus one n plus one. तो देखो अब इसके बटे में एक लिखेंगे अपन तो ये कितना हो जाएगा आपका एक्स की घात देखो दो एकम दो और दो में एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा तीन बटा दो, और बटे में क्या आएगा आपका तीन बटा दो। तो करनी एक्स का समाकलन क्या होता है, तो एक्स की घात तीन बटा दो बटा तीन बटा दो। अब इसे आप और हल कर सकते हो, क्या जाएगा आपका तीन बटा दो को अपन क्या लिख लेंगे दो बटा तीन, और एक्स की घात कितना जाएगा दो बटा तीन बटा दो। ठीक है बच्चों, ये तीन बटा दो आपका उधर चला गया तो कितना होगा दो बटा तीन हो गया। इस टाइप से आप एक्स घातांकी नियम हल। अगला सूत्र है बच्चों आपका डी एक्स, समाकलन डी एक्स का एक क्या होता है आपका एक्स प्लस सी, मतलब एक का अचर राशि का यहाँ पे एक है अचर राशि तो उसका क्या होता है एक्स होता है। जैसे कुछ नहीं लिख रहा है डी एक्स लिख रहा है तो उसका क्या होगा एक्स होता है समाकलन। ठीक है बच्चों, उसके बाद है आपका साइन एक्स और डी एक्स। तो साइन एक्स का क्या होता है आपका, साइन एक्स का होता है minus cos x plus c. ठीक है बच्चों, साइन एक्स का क्या होता है कोस एक्स प्लस सी। अब जैसे कि लिखा रहा है आपका कि साइन टू एक्स और डी एक्स, तो साइन टू एक्स का क्या होगा, तो आपका होगा साइन टू एक्स का माइनस कोस टू एक्स और बटे में क्या आएगा आपका दो भी आएगा, क्या आएगा बटे में दो। जैसे कि आपका साइन थ्री एक्स लिखा रहा है, sine three x d x, तो उसका क्या आएगा कोस थ्री एक्स बटा तीन माइनस कोस थ्री एक्स बटा तीन। ऐसा कैसे आपका किसका होता है कोस का, cos two x d x है तो आपका क्या आएगा sine three x, sorry sine two x बटा दो, मतलब थीटा जो थीटा रहेगा उसमें जर एक्स के साथ क्या दो तो बटे में वो संख्या भी आएगी, कोस टू एक्स है तो बटे में दो भी आएगा, साइन टू एक्स है तो क्या आएगा बटे में दो। अगर साइन थ्री एक्स है तो क्या आएगा कोस थ्री एक्स बटा तीन माइनस का, कोस थ्री एक्स है तो क्या आएगा कोस साइन थ्री एक्स बटा तीन, ऐसे आता है। ठीक है बच्चों, इसका ध्यान रखना।
उसके बाद है आपका sec square x d x, ठीक है बच्चों। तो sec square x d x क्या होता है आपका tan x plus c. Sec square x का क्या होता है टेन एक्स। अगला है आपका sec x tan x, sec x tan x d x. Sec x tan x का क्या होता है, तो sec x tan x d x का होता है आपका सेक एक्स प्लस सी। यहाँ पे सेक एक्स टेन एक्स का क्या होता है सेक एक्स, और अवकलन में क्या होता है सेक एक्स का क्या होता है सेक एक्स टेन एक्स, ठीक है बच्चों। मतलब समाकलन और अवकलन अपोजिट चलते हैं। उसके बाद है आपका कोसेक एक्स और cot x d x. Cosec x cot x का क्या होता है आपका, कोसेक एक्स कोट एक्स का होगा minus cosec x plus c, ठीक है बच्चों। अब आपका है अपना अगले वाला लेते हैं अपन, थोड़ा अलग है। अगले सूत्र रहेंगे आपके बच्चों करनी वाले, डी एक्स बटा करनी में वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब इसका क्या होगा, देखो अवकलन क्या होता है डी एक्स करनी में वन माइनस एक्स स्क्वायर किसका होता है साइन इनवर्स एक्स का, तो यहाँ क्या आएगा sine inverse x plus c, मतलब डी एक्स करनी में वन माइनस एक्स स्क्वायर मतलब एक बटा करनी में वन माइनस एक्स स्क्वायर का क्या होता है साइन इनवर्स एक्स होता है। अब इसका ऐसा का ऐसा ही अपने को क्या करना है, देखो यहाँ पे आपका लग गया डी एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर करनी में, तो अगर कोस में लिखना है तो अपन क्या लिखेंगे cos inverse x plus c, किसका माइनस का, जो एक माइनस था वो कहाँ लग गया आपका यहाँ पे लग गया, यहाँ पे जो एक था माइनस में वो इधर लगा दो, या फिर यहाँ पे माइनस हो तो भी चलता है, ठीक है, वो गलत नहीं रहता है। उसके बाद है आपका डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये किसका होता है आपका cos inverse cot inverse x plus c, plus है तो किसका जाएगा करनी नहीं है तो कोट इनवर्स एक्स आ जाएगा। उसके बाद अपन क्या करेंगे टेन का लिखना है, तो टेन का क्या जाएगा डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये बिल्कुल सेम रहेगा, अगर इसे टेन में लिखना है तो माइनस हट जाएगा, tan inverse x plus c, तो ये किसका होगा आपका टेन का सूत्र बन चुका है समाकलन में। अब आपको लिखना है किसका कोसेक का, तो ये क्या आता है डी एक्स बटा एक्स करने में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है बच्चों, सेम है बिल्कुल ये वाला और ये वाला, बस इसमें पहले क्या लग गया आपका एक्स लग गया बटे में, तो ये किसका हो जाएगा आपका minus cosec inverse x plus c. अब आपको किसका लिखना है, हो चुका है देखो साइन कोस टेन कोसेक और कोट, और आपको लिखना है आप सेक का, तो सेक का क्या जाएगा यही रहेगा, बस सेक में क्या जाएगा माइनस नहीं आएगा, ठीक है बच्चों। तो अपन क्या लिखेंगे डी एक्स बटा एक्स करने में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये किसका जाएगा आपका सेक का हो जाएगा, sec inverse x plus c. ठीक है बच्चों, समझ गए होंगे आपकी घातांकी नियम साइन कोस टेन के और जो sine inverse cos inverse tan inverse sec inverse cosec inverse x के क्या होते हैं।
अब अपन करेंगे जो बड़े सवाल हैं उनको, ठीक है बच्चों, बड़े सवालों में पाँच नंबर के सवालों में जो यूज़ होने वाले हैं। अब अपने को क्या लिखना है, एक और सूत्र छूट गया आपका एक बटा एक्स डी एक्स। तो एक बटा एक्स क्या आता है, अवकलन और समाकलन सेम होता है। एक बटा एक्स का क्या होता है, लॉग एक्स होता है। उसके बाद ई की घात एक्स का क्या होता है, ई की घात एक्स का होता है आपका ई की घात एक्स प्लस सी। ई की घात एक बटा एक्स का लॉग एक्स और ई की घात एक्स का क्या होता है, ई की घात एक्स ही होता है। ठीक है बच्चों, अब अपन आगे करते हैं। बच्चों अब जो अपन करने वाले हैं सूत्र, वो सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट पाँच नंबर के सवाल में आते हैं। पाँच नंबर का एक सवाल बनता है यहाँ से और यहाँ से आपकी जोड़ी भी बनती है। ठीक है, तो इन सूत्रों को जरूर याद करना है आपको। X square minus A square समाकलन d x x square minus a square, तो इसका क्या होता है, एक बटा टू ए लोग मापांक में एक्स माइनस ए और x mi plus a plus c. ये किसका होता है आपका x square plus a square का। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आएगा आपका डी एक्स बटा x square minus a square, अब a square minus x square का, तो a square minus x square का क्या बनता है आपका, तो एक बटा two a log a plus x और a minus x plus c. बिल्कुल सेम है आपका। यहाँ पे क्या है, एक्स माइनस ए है तो यहाँ क्या जाएगा ए, ये ये ऊपर माइनस है तो ऊपर यहाँ प्लस आ जाएगा। यहाँ x square minus a square है तो यहाँ a square minus x square हो जाएगा। उसके बाद आपका अगला है डी एक्स बटा x square plus a square, अब प्लस का है तो x square plus a square क्या होता है, एक बटा ए टेन इनवर्स एक्स बटा ए प्लस सी। ठीक है बच्चों, ये किसका होता है आपका x square plus a square का। अब एक और होता है इसके जैसा, अपोजिट है इसका, करनी में a square minus x square, अब करनी लग जाएगी, अब क्या सूत्रों में करनी हो जाएगी, तो क्या जाएगा a square minus x square, तो साइन इनवर्स एक्स बटा ए प्लस सी। तो ये किसका हुआ आपका ए करनी में a square minus x square, ये दोनों थोड़ा मिलता जुलता है। ठीक है बच्चों, ध्यान रखना। अब आपका आता है कि करनी में x square minus a square, क्या आएगा डी एक्स बटा करनी में x square minus a square. अब करनी में x square minus a square का क्या होता है, तो लोग एक्स प्लस करनी में x square minus a square plus c. ये किसका होगा आपका x square minus a square करनी में। अब आपका आखिरी सूत्र और आखिरी सवाल बचा है, जो आखिरी सूत्र है जो डी एक्स बटा करनी में x square plus a square, तो ये किसका होता है लोग एक्स प्लस करनी में x square plus a square plus c. ये होता है आपका x square plus a square वाले। तो ये जो छः सूत्र है, पांच सूत्र, एक दो तीन चार पाँच छः सूत्र, ये छह सूत्र है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको इनको याद करना ही है, क्योंकि यहाँ से आपकी जोड़ी बनती है, एक पाँच नंबर का प्रश्न भी बनता है, तो ये सूत्र तो आपको याद करना ही है। बस समझना है आपको कि दो तीन सूत्र से आपके बाकी के छः सूत्र बन जाएंगे। आपको बस प्रश्न समझना है कि प्रश्न में क्या पूछा है, उस हिसाब से आपको आंसर समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक और सूत्र है बच्चों आपका खंडसा समाकलन का। कौन सा? खंडसा समाकलन। अगर कोई संख्या गुणे में है और उसका समाकलन करना है, u into we मान लो उन संख्याओं को, तो अपन उसका समाकलन का सूत्र क्या होता है, गुण खंडसा समाकलन लगता है इंटू में समाकलन में, ठीक है बच्चों। जैसे अवकलन है तो अवकलन में क्या गुणन नियम और भाग नियम लगता है, यहाँ पे आपका गुणे में किसका नियम लगता है, खंडसा समाकलन का नियम। तो वो क्या नियम होता है आपका, उसका सूत्र क्या बनता है, पहले पद को छोड़ना है आपको और दूसरे का क्या करना है, समाकलन करना है। बीच में क्या आएगा आपका, माइनस। उसके बाद आपको समाकलन करना है और कोष्टक लगाना है, बड़ा कोष्टक। उसके बाद आपने को पहले का अवकलन करना है, क्या करना है, पहले का अवकलन मतलब यू का अवकलन, और उसके बाद इंटू में क्या आएगा आपका, वी का समाकलन, और इस पूरे का क्या करना है आपको, पुनः से समाकलन करना है। यह होता है आपका किसका, खंडसा समाकलन का सूत्र। एक बार देख लीजिए, u into we अगर कोई संख्या गुणे में है उसका समाकलन करना है तो अपने को प्रथम को मान लेंगे u और द्वितीय को मान लेंगे v, ठीक है बच्चों। तो पहले को छोड़ना है, दूसरे का समाकलन करना है, माइनस समाकलन का चिन्ह लगाना है बड़ा कोष्टक, फिर पहले का अवकलन, दूसरे का समाकलन और dx, उस पूरे का क्या करना है, फिर जो अंदर आ जाएगा इंटू में उसका क्या करना है, पुनः समाकलन करना है। एक दो बार अगर आप सवाल लगाओगे सीख जाओगे, बहुत आसान सूत्र है, आप समझ गए होंगे, सीख गए होंगे, ठीक है बच्चों। वीडियो।